दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास सेट में इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। ये प्रश्न विभिन्न राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन और सामान्य ज्ञान के भारतीय इतिहास खंड के लिए भी बहुत ही उपयोगी हैं, तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता आदि परीक्षाओं के लिए भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। दोस्तों आज के प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है कि कुषाण साम्राज्य का संस्थापक कौन था, आपको बताना है। ऑप्शन है कनिष्क, बिम कडफिसेस, कुजुल कडफिसेस या वशिष्ठ। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? कुजुल कडफिसेस, ऑप्शन सी। दोस्तों कुषाण वंश का संस्थापक कुजुल कडफिसेस को माना जाता है। कनिष्क द्वितीय शताब्दी में कुषाण वंश का एक महान सम्राट था। वो अपने सैन्य बल, राजनैतिक और आध्यात्मिक उपलब्धियों के लिए विख्यात था। तो याद रखिएगा, कुषाण साम्राज्य का संस्थापक कुजुल कडफिसेस था। अगला प्रश्न है साहित्य से कि कृष्ण जीवन परक प्रेम वाटिका काव्य की रचना किसने की थी? तो सही उत्तर है रसखान ने। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों प्रेम वाटिका नामक काव्य की रचना रसखान ने की और रसखान हिंदी के कवि थे जिनका काल पंद्रह सौ अट्ठावन से सोलह सौ अट्ठाईस के बीच रहा। ये मुस्लिम थे, लेकिन भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का ज्ञान या उनके प्रेम लीलाओं का गान इन्होंने किया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने मनसबदारी प्रथा को चलाया था? तो आप जानते हैं मनसबदारी प्रथा अकबर के द्वारा प्रारंभ की गई थी। मनसबदारी व्यवस्था मुगल सैनिक व्यवस्था का मूलाधार थी, जो मंगोलों की जो दशमलव पद्धति थी वहां से ली गई थी। और दोस्तों आप जान लीजिए कि इस व्यवस्था की प्रेरणा खलीफा अब्बा सईद से ली गई और चंगेज खां और तैमूर द्वारा अपनाई गई। अकबर के शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष में इस व्यवस्था का प्रारंभ किया गया। और मनसब का अर्थ आप जान लीजिए पद या श्रेणी होता है। अगला प्रश्न है, ताजमहल का डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था, आपको बताना है। तो सही उत्तर उस्ताद अहमद लाहौरी, ऑप्शन बी। दोस्तों आप जान लीजिए शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में ताजमहल का निर्माण करवाया था और ताजमहल का प्रधान वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी था। <clears throat> अगला प्रश्न है कि सुविख्यात संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल से संबंधित हैं? तो सही उत्तर अकबर के शासनकाल से संबंधित हैं तानसेन और बैजू बावरा। तानसेन का मूल नाम रामतनु पांडे था और ये अकबर के नवरत्नों में से एक था और इनका मूल रूप से संबंध रीवा रियासत से था। अगला प्रश्न है, बाबर की अपनी इच्छा से उसका शव कहाँ दफनाया गया? आगरा, काबुल, लाहौर या दिल्ली में? तो सही उत्तर बाबर की कब्र जो है वो काबुल में है। मुगल बादशाह बाबर की मृत्यु कब हुई थी? 1530 यानी 1530 में। 1530 में बाबर की मृत्यु हुई। पहले उसे आगरा के आराम बाग में दफनाया गया, लेकिन बाबर को पुनः काबुल के बाबर बागीचा में, जो अब आराम बाग के नाम से ही जाना जाता है, वहां पर दफनाया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत था, आपको बताना है। तो ये था विलियम हॉकिंस। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। वर्ष था, याद रखिएगा, 1608। 1608 में कैप्टन हॉकिंस ने जहांगीर के दरबार में ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए व्यापार की अनुमति चाही, लेकिन 1611 में उसे वापस लौटना पड़ा। कैप्टन हॉकिंस के बाद इंग्लैंड के सम्राट जेम्स प्रथम ने सर टॉमस रो को 1615 में अपने राजदूत के रूप में मुगल दरबार में भेजा गया। जहांगीर ने उसे व्यापार संबंधी अनुमति विशेष फरमान द्वारा दी थी। अगला प्रश्न है, अबुल फजल के हत्यारे को किसने पुरस्कृत किया था? तो सही उत्तर जहांगीर ने, ऑप्शन बी। दोस्तों, अकबर द्वारा 1582 में घोषित दीन इलाही धर्म के मुख्य पुरोहित अकबरनामा और आईने अकबरी जैसे महत्वपूर्ण ग्रंथों का लेखक अबुल फजल था। इसकी हत्या जो है 1602 में, याद रखिएगा 1602 में अबुल फजल की हत्या जहांगीर यानी सलीम के निर्देश पे बीर सिंह नामक बुंदेला सरदार ने की थी और जहांगीर ने अबुल फजल की हत्या करने वाले इस बुंदेला सरदार को पुरस्कृत किया था। अगला प्रश्न है, अकबर की इच्छानुसार किसने रामायण का फारसी में अनुवाद किया था? तो सही उत्तर अब्दुल कादिर बदायूनी ने। याद रखिएगा, मुगल सम्राट अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना की थी। इसके अधीन अनेक हिंदू धार्मिक ग्रंथों का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया और गणित की पुस्तक लीलावती का फारसी में अनुवाद फैजी ने, अबुल फजल ने पंचतंत्र का और अकबर के धार्मिक नीतियों से असंतुष्ट रहने वाले अब्दुल कादिर बदायूनी ने रामायण का फारसी में अनुवाद सम्राट के आदेश के बाद अनिच्छा से किया था।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने लाला कलावंत से हिंदू संगीत की शिक्षा ली थी? ऑप्शन है हुमायूं, जहांगीर, अकबर या शाहजहां। तो सही उत्तर अकबर, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। बाबर और हुमायूं ने संगीत कला को प्रोत्साहन दिया, लेकिन ये अकबर के काल में जो है अपने शिखर पर पहुंची। अकबर ने हिंदू संगीत की शिक्षा लाला कलावंत से प्राप्त की। अकबर स्वयं नगाड़ा वादन में प्रवीण था। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। उत्तर भारत में चांदी का सिक्का टंका जारी करने वाला मध्यकालीन शासक कौन था, आपको बताना है। तो ये था इल्तुतमिश, ऑप्शन ए। दोस्तों, इल्तुतमिश ने जो महत्वपूर्ण कार्य किए हैं उसमें कुतुब मीनार के निर्माण को पूरा कराना, सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्का जारी किया इसने, जो चांदी का टंका और तांबा का जीतल था। इसने एकता प्रणाली का प्रारंभ किया, चालीस गुलाम सरदारों का संगठन बनाया जिसको तुर्काने चिहलगानी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बहमनी राजाओं की राजधानी कहाँ थी, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। बहमनी राजाओं की राजधानी कहाँ थी? गुलबर्गा, बीजापुर, हम्पी या फिर आगरा? तो सही उत्तर गुलबर्गा, ऑप्शन ए। याद रखिएगा दोस्तों, बहमनी सल्तनत दक्कन का एक इस्लामी राज्य था। इसकी स्थापना तेरह सौ सैंतालीस में सूबेदार अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने की थी, जिसका असली नाम जफर खां था और बहमनी राज्य की राजधानी गुलबर्गा यानी एहसानाबाद थी। अगला प्रश्न है, दिल्ली के किस सुल्तान ने खैरात विभाग, सरकारी अस्पताल और रोजगार दफ्तर बनवाया था? तो आप जान लीजिए, ये था फिरोज तुगलक। दोस्तों, फिरोज शाह तुगलक मोहम्मद बिन तुगलक के बाद सुल्तान बना। इसका काल जनहित के कार्यों और ब्राह्मण या हिंदू विरोधों के लिए महत्वपूर्ण रहा। इसने दीवाने खैरात गरीबों की सहायता के लिए, दीवाने बंदगान दास विभाग, दारुल सफा सरकारी अस्पताल की स्थापना की। इसके अलावा इसके सर्वाधिक नहरें और बागीचे लगाए और इसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया। इसने कई नगरों की स्थापना की जिसमें हिसार, फिरोजाबाद, जौनपुर आदि प्रमुख हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली सल्तनत में शासन नहीं किया, आपको बताना है। देखिए, गुलाम वंश, सैयद वंश, खिलजी वंश या गौरी वंश। तो सही उत्तर गौरी वंश ने दिल्ली सल्तनत पर शासन नहीं किया। मोहम्मद गोरी ने, आप जान लीजिए कि दिल्ली सल्तनत पर शासन नहीं किया, बल्कि उसके गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 में दिल्ली सल्तनत की नींव रखी थी। पांच राजवंशों ने सल्तनत में शासन किया, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश ने।
अगला प्रश्न है, कृष्णदेव राय ने हम्पी में कृष्णा स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया जो वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है कर्नाटक, कलकत्ता, जम्मू कश्मीर या केरल। तो सही उत्तर कर्नाटक। आसान सा प्रश्न है, आप जानते हैं कृष्णदेव राय ने 1513 में कृष्णा स्वामी मंदिर की स्थापना हम्पी में की, जो वर्तमान में कर्नाटक राज्य में स्थित है। कृष्णदेव राय ने उदयगिरी या उत्कल या ओडिशा में अपने विजय के उपलक्ष्य में इस मंदिर की स्थापना की थी। <clears throat> अगला प्रश्न है हुमायूं, जिसका समयकाल 1530 से जो 1540 रहा है, हुमायूं का शासनकाल किस वंश का शासक था? तो आप जानते हैं हुमायूं मुगल वंश का जो है शासक था, ये बाबर का उत्तराधिकारी था और 1530 में मुगल साम्राज्य की गद्दी पर बैठा था। इसका शासनकाल दो भागों में 1530 से 1540 और 1555 से 56 तक रहा, क्योंकि 15 वर्षों तक दिल्ली में शेर शाह सूरी का शासन था। बाद में हुमायूं ने पुनः दिल्ली पर कब्जा किया था। अगला प्रश्न है, जहांगीर ने मुख्यतः निम्नलिखित में से किस कला को संरक्षण दिया था? तो आप सभी जानते हैं जहांगीर का काल जो है ये चित्रकला का क्लासिकी युग या चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है। और आप जान लीजिए कि जहांगीर का काल मुगल चित्रकला के चरमोत्कर्ष का काल था। जहांगीर ने हेरात के एक प्रसिद्ध चित्रकार आकारीजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्रणशाला की स्थापना की थी। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, हुमायूं नामा की रचना किसने की? तो आसान सा प्रश्न है, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम द्वारा लिखा गया है। ये हुमायूं की बहन थी। ये पुस्तक दो भागों में विभाजित थी। पहले भाग में बाबर का इतिहास और दूसरे में हुमायूं की जीवनी और शासन का उल्लेख है। और इस पुस्तक में हुमायूं को बहुत ही विनम्र और नेक स्वभाव वाला बताया गया था। अगला प्रश्न है, बीरबल किसके दरबार का सलाहकार था? आपको बताना है, बाबर, अकबर, औरंगजेब या जहांगीर। तो सही उत्तर बीरबल अकबर के दरबार का सलाहकार था। दोस्तों बीरबल का वास्तविक नाम आप जान लीजिए महेश दास था। वो अकबर के नवरत्नों में से एक था। बीरबल एकमात्र हिंदू था जिसने अकबर द्वारा चलाए गए दीन ए इलाही धर्म को अपनाया था। अगला प्रश्न है, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो याद रखिएगा मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में 1333 ईस्वी में। देखिए 1333 में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया। और इब्न बतूता आप जानते हैं अफ्रीका के मोरक्को का निवासी था। इसकी किताब रेहला में मोहम्मद बिन तुगलक की शासन व्यवस्था का वर्णन किया गया है।
अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित है। काफ़ी संख्या में लोग अमृतसर के जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 को एकत्र हुए थे, किस लिए आपको बताना है। तो सही उत्तर है डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल के जो है गिरफ्तारी के विरोध में एकत्र हुए थे अमृतसर के जलियांवाला बाग में। दोस्तों आप जान लीजिए कि पंजाब के अमृतसर में 13 अप्रैल 1919 को एक निहत्थे मगर भारी भीड़ के अपने लोकप्रिय नेताओं डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी के विरोध करने के लिए जलियांवाला बाग में जमा हुई थी। अगला प्रश्न है, आपको बताना है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज क्या था। भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी, कंपनी की सेना को पश्चिमी प्रशिक्षण मिला था और उनके पास आधुनिक हथियार थे। भारतीय सैनिकों में राष्ट्रीय भावना का अभाव था, जिसके फलस्वरूप कोई भी जो उन्हें अच्छा वेतन दे वो अपनी सेवा में लगा सकता था, या उपर्युक्त तीनों। तो ये तीनों ही कारण ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता के लिए उत्तरदायी थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी? तो सही उत्तर एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना विलियम जोन्स के द्वारा की गई थी और सन याद रखिएगा 1784 यानी सत्रह सौ चौरासी में। और इस संस्था के माध्यम से भारत की प्राचीन संस्कृति, सभ्यता तथा साहित्य को उजागर करने में काफ़ी सहायता मिली थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक्ट के द्वारा भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से राजमुकुट के अधिकार में चला गया था? आपको बताना है। तो उत्तर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। दोस्तों भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो गया और ब्रिटिश सरकार का सीधा शासन प्रारंभ हुआ और इस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल को द वायसराय ऑफ इंडिया का पदनाम दिया गया और इस अधिनियम को आप जान लीजिए act for the better government कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत अवध को मिलाया गया था किस नीति के द्वारा? तो सही उत्तर कुशासित राज्य की घोषणा करके। दोस्तों लॉर्ड डलहौजी ने 1856 में अवध के नवाब वाजिद अली शाह पर कुशासन का आरोप लगाते हुए अवध का अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर लिया था। अगला प्रश्न आसान सा है कि किसने भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबल रूप से वकालत की थी? तो ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी या मदन मोहन मालवीय। तो सही उत्तर यहाँ पर मदन मोहन मालवीय हो जाएंगे। दोस्तों भारत के विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए मदन मोहन मालवीय ने प्रबल रूप से वकालत की थी और मालवीय जी ने 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी।
अगला प्रश्न है, अवध के नवाब वाजिद अली शाह को ईस्ट इंडिया कंपनी ने गद्दी से कब उतार दिया था? तो सही उत्तर 1856 यानी 1856 में। दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने अपने व्यपगत सिद्धांत के आधार पर 1856 में कुशासन का आरोप लगाकर अवध के नवाब वाजिद अली शाह को गद्दी से उतारकर अवध का विलय अंग्रेजी साम्राज्य में कर लिया था। अगला प्रश्न है, किसे पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई थी? ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी, माइकल मधुसूदन दत्त, राजा राम मोहन राय या विवेकानंद। तो सही उत्तर माइकल मधुसूदन दत्त। दोस्तों, माइकल मधुसूदन दत्त को पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई थी। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से किस पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? तो सही उत्तर वारेन हेस्टिंग्स पर, ऑप्शन सी सही उत्तर है। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया गया और अपने कार्यकाल के बाद वारेन हेस्टिंग्स पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था। अगला प्रश्न है हंटर कमीशन। आप जानते हैं हंटर कमीशन ये अठारह सौ बयासी में बना था और इसमें किस बात पर, हंटर कमीशन में किस बात पर विशेष बल दिया गया था? तो सही उत्तर प्राथमिक शिक्षा पर विशेष जोर दिया गया था हंटर कमीशन की रिपोर्ट में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? आसान सा प्रश्न है, तो आप जान लीजिए बंगाल गजट भारत का पहला समाचार पत्र था और कलकत्ता जनरल एडवर्टाइजर इसको कहा जाता है। इस समाचार पत्र के संस्थापक जेम्स ऑगस्टस हिक्की थे। अगला प्रश्न एक कथन है, बार-बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूँगा। सही उत्तर बाल गंगाधर तिलक का ये कथन है। दोस्तों, आप जान लीजिए लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को भारतीय राष्ट्रवाद का भगीरथ ऋषि कहा जाता है और तिलक ने भारत में समाज सुधार कार्यक्रम लागू करने के लिए ब्रिटिश सरकार का मुंह ताकना उचित नहीं समझा। उस, उन्होंने स्वयं समाज सुधार आंदोलन का नेतृत्व किया और उनका कहना था कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म जो है वो सही सुमेलित है, आपको बताना है। भारतीय ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय गलत है। तत्वबोधिनी सभा केशव चंद्र सेन सही नहीं है। सत्यशोधक समाज देवेंद्र नाथ टैगोर ये भी सही नहीं है। The servant of India society Gopal Krishna Gokhale ये आपका सही है। दोस्तों, ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय ने की थी। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्र नाथ टैगोर ने की थी।
और इसके अलावा सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी। और आप जानते हैं गोपाल कृष्ण गोखले ने भारत सेवक समाज या सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों को पराजित किया था किसने? मुगलों ने, अफगानों ने, अंग्रेजों ने या रोहिल्ला ने? तो सही उत्तर अफगानों ने। दोस्तों, पानीपत का तृतीय युद्ध 1761 में लड़ा गया। मराठों और अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली के बीच ये युद्ध हुआ था और मराठे इस युद्ध में हार गए थे। अगला प्रश्न है कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो आप जान लीजिए सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी सेवनटीन एट्टी फोर में Bengal Asiatic society of Bengal की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है कि अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के लिए अधिकार को पुनः स्थापित किया था किस अधिनियम ने? तो सही उत्तर आप जान लीजिए अठारह सौ अट्ठावन के साम्राज्ञी की घोषणा ने। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी की घोषणा से भारतीय नरेशों को आश्वासन दिया गया कि उनके राज्य को अंग्रेजी राज्य में शामिल नहीं किया जाएगा और भारतीय नरेशों को गोद लेने का अधिकार प्राप्त होगा। और इस घोषणा द्वारा उन सब भारतीयों को क्षमा और मुक्ति का वचन दिया गया जो उस समय भी ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध शपथ ग्रहण किए हुए थे और जिनके विरुद्ध ब्रिटिश प्रजाजनों की हत्या के आरोप नहीं थे। अगला प्रश्न है, मुगल काल में दरबारी भाषा क्या थी? अरबी, तुर्की, फारसी या उर्दू? तो सही उत्तर फारसी। आप जान लीजिए कि मुगल काल की दरबारी भाषा फारसी थी। इसका कारण मुस्लिम उद्भव का क्षेत्र जो कि फारस था। देखिए, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की थी? ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। विलियम जोन्स ने कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की और इस संस्था के द्वारा एशियाटिक रिसर्चेज रिसर्चेज नामक जो है पत्रिका का प्रकाशन किया जाता था। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को शहंशाह शाह आलम द्वारा बंगाल, बिहार और उड़ीसा में दीवानी अधिकार दिए गए थे? लॉर्ड क्लाइव, कॉर्नवालिस, वेलेजली या लॉर्ड विलियम बेंटिक? तो सही उत्तर लॉर्ड क्लाइव। दोस्तों, आप जान लीजिए बक्सर युद्ध सत्रह सौ चौंसठ के बाद इलाहाबाद की दूसरी संधि सत्रह सौ पैंसठ के अनुसार भगोड़े सम्राट शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में लिया गया, उसे इलाहाबाद में रखा गया और शाह आलम ने अपने 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ के फरमान द्वारा कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप से दे दी थी। <clears throat> अगले प्रश्न पर आते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख सकते हैं सूची एक का सूची दो से मिलान करना है और दिए गए कोट से सही उत्तर का चयन करना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नियंत्रण परिषद की स्थापना, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कोट से सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, नियंत्रण परिषद की स्थापना जो है सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा की गई। और दोस्तों देखिए, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा की गई थी या नियामक अधिनियम। इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति तो ये चार्टर अधिनियम 1813 के द्वारा दी गई। और गवर्नर जनरल परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति जो थी ये आपकी, आप जान लीजिए कि ये चार्टर अधिनियम 1833 के द्वारा दी गई थी। तो इस तरह से सही मिलान आपका हो जाएगा। यहाँ पर सही मिलान इन विकल्पों में से आपका होगा दो एक तीन चार, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न बहुत ही आसान सा है, आप सभी साथी जानते होंगे इस प्रश्न का उत्तर कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ पर हुआ था। तो सही उत्तर आप जान लीजिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन पूना में होना था, लेकिन वहाँ प्लेग फैल जाने के कारण इसको बम्बई में आयोजित किया गया था। और आप जान लीजिए 28 दिसंबर 1885 को इसका पहला अधिवेशन हुआ था, जिसमें कुल बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। अगला प्रश्न है, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी किसके द्वारा चलाई गई थी? तो सही उत्तर श्याम जी कृष्ण वर्मा, ऑप्शन सी। भारत से बाहर विदेशी धरती पर स्थापित सबसे पुरानी क्रांतिकारी संस्था इंडियन होम रूल सोसाइटी थी, जिसकी स्थापना 1905 में आप जान लीजिए श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा की गई थी। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन उग्रवादी राष्ट्रवादी नेता, कौन उग्र राष्ट्रवादी नेता नहीं थे? तो बिपिन चंद्रपाल थे, बाल गंगाधर तिलक थे, लाला लाजपत राय थे, गोपाल कृष्ण गोखले। दोस्तों ये जो है ये उदारवादी नेता थे, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हरिजन सेवक संघ का पूर्व नाम क्या था, आपको बताना है। देखिए, All India Anti Untouchability League, All India Depressed Class Association, Depressed Class Association for Social Reform reform या एसोसिएशन ऑफ अनटचेबल्स। तो सही उत्तर हरिजन सेवक संघ का पुराना नाम All India Anti Untouchability League था।
अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? तो आप जानते हैं उन्नीस सौ उनतीस में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में रावी नदी के तट पर हुआ। ये अधिवेशन विशेष रूप से प्रसिद्ध है और इस अधिवेशन में कांग्रेस ने पंडित नेहरू की अध्यक्षता में पूर्ण स्वतंत्रता का नारा दिया था और इसी के साथ 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को स्वतंत्रता के नवसृजित झंडे को फहराया गया और प्रथम स्वतंत्रता दिवस के रूप में 26 जनवरी 1930 को निश्चित किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका स्थान गांधी इरविन समझौते में किया जाना प्रस्तावित था? तो सही उत्तर असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, गोलमेज आंदोलन या सविनय अवज्ञा आंदोलन में से किसका होगा? तो सही उत्तर सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी जी ने नमक कानून के प्रश्न पर 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया। आंदोलन की सफलता से अंग्रेज सरकार घबरा गई और 1931 में गांधी इरविन समझौते द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरुद्ध अनुनय विनय और विरोध की राजनीति का दोष लगाया था? तो सही उत्तर बाल गंगाधर तिलक। दोस्तों, भारतीय कांग्रेस के प्रमुख नेता बाल गंगाधर तिलक, जो कांग्रेस अधिवेशन के कभी अध्यक्ष नहीं रहे, इनको भारतीय अशांति का जन्मदाता, जनता द्वारा दी गई उपाधि लोकमान्य से और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरुद्ध इन्होंने अनुनय विनय और विरोध की राजनीति का दोषारोपण किया था। अगला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की नीति क्या थी? तो सही उत्तर है, पूर्ण स्वतंत्रता का आश्वासन मिलने पर ब्रिटेन को सहयोग। दोस्तों, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कहा था, हमारे युग के महानतम पुरुष की आकांक्षा यही। दोस्तों, यहाँ पर देखिए कि द्वितीय विश्व युद्ध जो सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सहानुभूति उन लोगों के साथ थी जो कि फासिस्ट हमले के शिकार हुए थे और ब्रिटेन और उसकी अन्य जनतांत्रिक शक्तियों को ये सहयोग करना चाहती थी। इसलिए कांग्रेस ने ये मांग रखी कि युद्ध में भाग लेने के पहले या तो भारत को स्वतंत्र घोषित किया जाए या प्रभावी सत्ता भारत के हाथों में सौंप दिया जाए। अगला प्रश्न है, मेरा अंतिम उद्देश्य प्रत्येक व्यक्ति की आँख से आँसू पोंछना होगा, ये कथन किसका है? तो ये कथन पंडित जवाहरलाल नेहरू का है। और आप जान लीजिए कि हमारे युग के महानतम पुरुष की आकांक्षा यही रही है कि हर आँख के हर एक आँसू को पोंछ डाले। ऐसा कर सकना हमारी सामर्थ्य से बाहर की बात हो सकती है, किंतु जब तक आँसू हैं और दुख हैं तब तक हमारा काम पूरा नहीं होगा।
अगले प्रश्न पर आते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है, किसने कहा था कि आलोचना और स्वतंत्र चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं हैं। आलोचना और स्वतंत्र चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं हैं, किसने कहा था? तो ये भगत सिंह का कथन है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को पढ़ें। यहाँ पर तीन घटनाएं आपके पास हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित और इनका जो क्रम है, सही क्रम है, वो आपको बताना है। तो गांधी इरविन समझौता आप जान लीजिए कि ये 5 मार्च 1931 को हुआ था, 1931। राजगुरु को फांसी 23 मार्च को हुई थी, 23 मार्च 1931 को राजगुरु, सुखदेव और भगत सिंह को। और यहाँ पर देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन ये 26 से 31 मार्च के बीच हुआ था। तो सबसे पहले 3 2 1 हो जाएगा, यहाँ पर 3 2 1 ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत वंदे मातरम बना था? चंपारण आंदोलन का, सविनय अवज्ञा आंदोलन का, असहयोग आंदोलन का या स्वदेशी आंदोलन का? तो सही उत्तर स्वदेशी आंदोलन का। दोस्तों स्वदेशी आंदोलन ने जन जागरण के लिए स्वदेशी संगठन की खूब मदद की। इसमें सबसे महत्वपूर्ण संगठन स्वदेश बांधव समिति बारिसाल के एक अध्यापक अश्विनी कुमार दत्त के नेतृत्व में गठित की गई और स्वदेशी आंदोलन के वंदे मातरम बंगाल एक है किनारे लगाए गए। स्वदेशी आंदोलन के कारण सबसे अधिक सफलता मिली विदेशी माल के बहिष्कार आंदोलन को और दूसरी विशेषता थी आत्मशक्ति और आत्मनिर्भरता का नारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और दिए गए कोड से उनका सही क्रम बताइए। तो यहाँ पर देखिए कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर आप देखिए खिलाफत आंदोलन, तो खिलाफत आंदोलन ये सितंबर 1920 में, सितंबर 1920 में जलियांवाला बाग हत्याकांड याद भी होगा आपको 1919 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन जो है, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन जो है ये दिसंबर 1919 में, और रोलट सत्याग्रह ये आप जान लीजिए मार्च, मार्च 1919 में। तो सही क्रम क्या हो जाएगा आप देख सकते हैं दोस्तों, 4, 3, 1 और 2।
सही क्रम आपका हो जाएगा सही क्रम चार दो तीन एक। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन जिसे महात्मा गांधी द्वारा संबोधित किया गया था, ये कहाँ पर संपन्न हुआ था? तो ये था कांग्रेस का बेलगांव अधिवेशन। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन था जिसको महात्मा गांधी ने संबोधित किया और ये अधिवेशन 1924 में हुआ था और केवल एक अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न सुमेलित करना है, बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था आपको बताना है। तो बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व ये आप यहाँ पर आप देख सकते हैं सरदार पटेल। तो बारदोली सत्याग्रह सरदार पटेल, चंपारण सत्याग्रह आप जानते हैं गांधी जी ने, कूका आंदोलन ये राम सिंह के द्वारा और लाल कुर्ती आंदोलन ये आप जान लीजिए गफ्फार खां के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा चार एक दो तीन। तो चार एक दो तीन यहाँ पर देखिए, ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 116, लाला लाजपत राय घायल हुए थे कब? तो सही उत्तर लाला लाजपत राय कब घायल हुए थे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप जानते हैं दोस्तों लाला लाजपत राय साइमन कमीशन का पंजाब में विरोध करने के दौरान लाठीचार्ज में बुरी तरह घायल हो गए थे। तो साइमन कमीशन के विरुद्ध हुए लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय घायल हो गए थे और कुछ दिनों के बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न है कि किस बात ने गांधी जी को फरवरी 1922 में सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने पर बाध्य किया था? तो सही उत्तर चौरी चौरा और अन्य स्थानों पर हुए जो है अहिंसक आंदोलन ने। अहिंसा गांधी जी का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत था। उनके संपूर्ण जीवन दर्शन और आंदोलनों का मूल आधार अहिंसा था, जिससे उन्होंने कभी समझौता नहीं किया। चौरी चौरा और अन्य स्थानों पर हुई हिंसक घटनाओं से गांधी जी के मूल मंत्र को ठेस पहुंची, इसलिए तमाम आलोचनाओं की परवाह न करते हुए गांधी जी ने फरवरी 1922 में सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो रद्द कर दिया था या कैंसिल कर दिया था। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो सही उत्तर श्रीमती एनी बेसेंट। और इन्होंने दोस्तों 1900 एनी बेसेंट ने, एनी बेसेंट जो है ये भारत प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष थी, जबकि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी।
अगला प्रश्न है 1921-22 के असहयोग आंदोलन का मुख्य प्रतिफल क्या था? हिंदू मुस्लिम एकता, सूबों को अधिक शक्तियां, केंद्रीय विधायिका सदन में चुने हुए सदस्यों की संख्या में वृद्धि या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन। तो सही उत्तर हिंदू मुस्लिम एकता। दोस्तों 1921-22 के असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव में सरकारी उपाधियां छोड़ना, विधानसभा, न्यायालय, शैक्षणिक संस्था, विदेशी माल का त्याग करना और अंत में कर देना भी शामिल था। बाद में अपने आप को अनुशासन में रखना, त्याग, राष्ट्रीय शिक्षा संस्थाओं को बढ़ाना, आपसी झगड़े तथा पंच निर्णय द्वारा तय करना, ये सभी इनके कारण हिंदू मुस्लिम एकता में बहुत अधिक वृद्धि हुई थी और ये असहयोग आंदोलन का प्रमुख प्रतिफल था। आज के प्रैक्टिस सेट का अंतिम क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन था? अब्दुल कलाम आज़ाद, रफ़ी अहमद किदवई, यम ए अंसारी या बदरुद्दीन तैयब जी। तो सही उत्तर बदरुद्दीन तैयब जी। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन बम्बई में 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में हुआ था और दूसरा अधिवेशन 28 दिसंबर 1986 को कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में। तीसरा अधिवेशन ये जो है थर्ड अधिवेशन ये मद्रास में आयोजित किया गया था, जिसकी अध्यक्षता बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा की गई थी और ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जो है TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, अन्य अध्यापक भर्ती परीक्षाओं तथा नेट जेआरएफ इतिहास के साथ विभिन्न राज्य लोक सेवा आयोगों द्वारा आयोजित परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के भारतीय इतिहास खंड के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। इसमें हमने आसान प्रश्नों को शामिल किया है जो आपके तैयारी और रिवीजन की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।